आज हम लोग बात करेंगे हमारे पाचन तंत्र को कैसे दुरुस्त किया जाए, कैसे मजबूत किया जाए। अगर किसी वजह से आपका पाचन तंत्र कमज़ोर हो जाए तो कई स्टेप्स फॉलो कर कर आप अपने पाचन तंत्र को मजबूत कर सकते हैं, ताकि किसी भी प्रकार का खाना पचाने में किसी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। दोस्तों, हमारे पाचन तंत्र का काम क्या है? पाचन तंत्र हमारे शरीर के अंदर बेहद अहम रोल प्ले करता है। कोई भी खाना जब हम लोग खाते हैं तो पाचन तंत्र उस खाने को पचाकर उसके अंदर से न्यूट्रिएंट्स को निकालता है और उसी न्यूट्रिएंट्स को शरीर के हर एक कोशिकाओं पर पहुंचाकर एनर्जी प्रदान करता है और साथ ही शरीर को तंदुरुस्त रखता है। लेकिन पाचन तंत्र जब कमज़ोर हो जाए तो खाना ना पचने के कारण आपको अपच, एसिडिटी, गैस, उल्टी महसूस हो सकती है, आपके पेट में दर्द यानी सूजन हो सकती है और कब्ज की बीमारी हो सकती है। और कब्ज के साथ साथ कब्ज से जुड़ी कई बीमारी है, उसका भी सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए पाचन तंत्र को दुरुस्त करना, मजबूत करना बेहद ज़रूरी है। तो पाचन तंत्र को मजबूत कैसे करेंगे? सबसे पहले अगर आपका पाचन तंत्र कमज़ोर पड़ जाए तो इंस्टेंट कुछ तरीका है जिसे आप अपनाकर अपने पाचन में मदद कर सकते हैं। तो पाचन तंत्र को मजबूत करने का कई तरीका है। सबसे पहला तरीका है, अगर आपको पाचन में समस्या हो रही है तो आप ठंडी पानी पीना छोड़ दें। आप ठंडी पानी के जगह आप गुनगुने गर्म पानी पी सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद के मुताबिक खाना खाने के बाद अगर आप ठंडी पानी पी लेते हो तो आपको पाचन में समस्या होगी, क्योंकि जब भी हम लोग खाना खाते हैं हमारे पाचन तंत्र एक्टिव हो जाता है, हमारे शरीर का टेम्परेचर बढ़ाता है, जिसके कारण खाना पचने में मदद होती है। इसीलिए आप देखेंगे जब भी आप खाना खाकर उठेंगे तो आपको गर्मी महसूस होती है, लेकिन खाना खाने के तुरंत बाद आप अगर ठंडी पानी पी लेते हो तो आपका पाचन धीमा पड़ जाता है। वहीं अगर आप गर्म पानी पिएंगे तो पाचन आसानी से होगी और अपच की समस्या नहीं होगी। पाचन कमज़ोर पड़ने का दूसरा वजह है विटामिन सी की कमी। अगर आपके शरीर में विटामिन सी की कमी है तो भी आपका पाचन में समस्या हो सकता है। तो इसके लिए आपको विटामिन सी रिच फूड लेना पड़ेगा। कौन सा चीज़ में आपको विटामिन सी मिलेगी? खासकर आपको खट्टी फल में ज़्यादा विटामिन सी मिलेगी, जैसे कि संतरा, नींबू, कीवी, ब्रोकोली। इसके अलावा आप आंवला भी खा सकते हैं। इससे आपका पाचन मजबूत होगा और आसानी से आपको खाना पचाने में मदद होगी। अपच की तीसरी वजह है ज़्यादा दबा के खाना। कई लोग क्या करते हैं, पेट को थोड़ा खाली रखकर नहीं खाते, वो पेट का भूख के बजाय मन को संतुष्टि प्रदान के लिए खाते हैं। अगर किसी चीज़ मज़ा लग जाए यानी उसका टेस्ट अगर बेहतर हो तो ज़्यादा खा लेते हैं, दबा के खा लेते हैं। इससे भी अपच, एसिडिटी, गैस की समस्या होती है। इसीलिए आप जब भी खाए 80% तक अपना पेट भराए और 20% खाली रखे। इससे आपका पाचन अच्छे से होगा और आपको अपच, एसिडिटी, गैस की समस्या कम होगी।
पाचन तंत्र को मजबूत करने का चौथा जो तरीका है, कोई भी सामान को आप अच्छे से चिबोकर खाएं। हम लोग जल्दबाजी में या तो किसी के साथ बातें करते समय कम चिबोकर या ना चिबोकर खा लेते हैं। इससे खाने का टुकड़ा जो है वो छोटे-छोटे नहीं बनता, जिसके कारण भी अपच एसिडिटी की समस्या होती है। अगर आप खाने को अच्छे से चिबोकर खाएंगे तो खाने का जो टुकड़ा है वो छोटा-छोटा बनेगा और साथ ही हमारे मुंह से एक किस्म का एंजाइम रिलीज होता है जिसे कहते हैं लार एंजाइम, वो हमारे खाने को पचाने में मदद करती है। इसीलिए आप कोई भी चीज़ खाए अच्छे से चिबो कर ज़रूर खाए, इससे आपका पाचन में भी मदद मिलेगा और पाचन तंत्र को मजबूती भी मिलेगी। दोस्तों, ये सब जो तरीका है, अगर आपके पाचन तंत्र कमज़ोर पड़ रहा है, खाना पचाने में दिक्कत हो रही है, तो आप इंस्टेंट ये सब तरीका अपनाकर अपने पाचन तंत्र को सुधार कर सकते हैं। लेकिन पाचन तंत्र को मजबूत कैसे करें? मजबूत करने का कई तरीका है। सबसे पहला तरीका है, अगर आप पानी कम पीते हो तो आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए, यानी हर दिन आप तीन से चार लीटर ज़रूर पानी पिए, क्योंकि पानी हमारे पाचन में मदद करती है। साथ ही आपके अगर शरीर में डिहाइड्रेशन है तो आपके शरीर को हाइड्रेट करता है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है, शरीर से टॉक्सिन को रिलीज़ करता है। ओवरऑल शरीर के लिए पानी तो ज़रूरी है, पाचन तंत्र के लिए भी पानी की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। आप ठीक ठाक मात्रा में पानी पियेंगे तो आपको एसिडिटी गैस की समस्या कम से कम होगी और आपके पाचन तंत्र भी दुरुस्त होगी। पाचन तंत्र को मजबूत करने का दूसरा तरीका है, हर रोज़ आप 20 से 30 मिनट एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज करने से हमारे शरीर के हर एक ऑर्गान के साथ साथ पाचन तंत्र से जुड़ी जो ऑर्गान है उसमें भी अच्छे से ऑक्सीजन और ब्लड सर्कुलेशन होती है, जिसके कारण पाचन तंत्र भी मजबूत होता है। तीसरा तरीका है, आप अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर को जोड़ें, क्योंकि फाइबर खाने से हमारे शरीर में पाचन में तो ऐसे मदद मिलती है, साथ ही लंबे समय के लिए आपके पाचन तंत्र मजबूत भी होता है। तो फाइबर किस फूड में मिलता है? दोस्तों, किसी भी फल या वेजिटेबल्स, ये सब में फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है। अगर आप फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज़्यादा से ज़्यादा खाएंगे तो आपका पाचन भी आसानी से होगा और दूसरा चीज़ आपका पाचन तंत्र लंबे समय के लिए मजबूत भी होगा। पाचन तंत्र को मजबूत करने का चौथा जो तरीका है वो थोड़ा अजीब सा है। कई लोग दुनिया में ऐसे होते हैं बाथरूम जाने से भी टाल देते हैं। अगर आप बाथरूम जाने से टालेंगे तो बाद में जाकर आपको बाथरूम जाने का एहसास ही कम होता है या नहीं होता है, तो इसका बुरा असर भी आपके पाचन तंत्र पर पड़ता है। अगर आपके पाचन तंत्र को ठीक ठाक रखना है तो बाथरूम के एहसास के साथ साथ आप बाथरूम ज़रूर जाए, ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आप नहीं जाते हो तो आपका जो मल है वो टाइट हो जाता है, बाद में जाकर आपका पेट साफ नहीं होता। इससे कब्ज से जुड़ी कई समस्या होती है और आपका पाचन तंत्र भी इससे कमज़ोर पड़ता है। कभी भी अगर आपका पाचन तंत्र कमज़ोर पड़े या पाचन तंत्र को मजबूत करने की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर इन सब तरीका को अपनाएं। उम्मीद है वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। तो आज के लिए इजाज़त दे, धन्यवाद।